हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं upsc परीक्षा online क्लासेस में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में प्रमुख समाचार पत्र, पत्र और पत्रिकाओं के बारे में। दोस्तों इस वीडियो का ये मतलब इस टॉपिक का ये दूसरा वीडियो होने वाला है और इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने आपको 10 तक समाचार पत्रों को कवर करा दिया था। आज मैं इसी के आगे के समाचार पत्रों को बताने वाला हूँ अपने इस वीडियो में और बहुत ही अच्छे तरीके से हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, ठीक है। तो आज देखिए हम बात करेंगे यहाँ पर, देखिए सबसे पहला जो हमारा समाचार पत्र है यहाँ पर, इसका नाम है सत्य प्रकाश। सत्य प्रकाश को देखिए प्रकाशित किया था कर सोनदास कर मूलजी ने। किसने? कर सोनदास मूलजी ने। अच्छा, अठारह सौ बावन में इसकी शुरुआत की गई थी और अहमदाबाद, अहमदाबाद आपका गुजरात में पड़ता है, अहमदाबाद में इसकी शुरुआत की गई थी और गुजराती भाषा में इसको प्रकाशित किया गया था। तो देखिए अब इसको यहाँ पर देखिए ये आपके लिए थोड़ा सा नया हो गया सत्य प्रकाश। देखिए मैं समझा दे रहा हूँ कैसे याद करना आपको। देखिए सत्य का मतलब होता है सच, ठीक है, सच्चाई, और सच्चाई पे प्रकाश डालेंगे, ठीक है, जब आप मतलब क्या होता है सच्चाई पे प्रकाश डाल देंगे तो आपको क्या मिलेगा, सोना मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिए सत्य प्रकाश कर सोनदास, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि हिंदू पैट्रियट, ठीक है, क्या नाम है यहाँ पर, हिंदू पैट्रियट, ठीक है। अच्छा, अठारह सौ तिरपन में इसकी शुरुआत की गई थी, इसकी मतलब इसको प्रकाशित किया गया था। और यहाँ पर देखिए गिरीश चंद्र घोष और हरीश चंद्र मुखर्जी, गिरीश हरीश, इस तरीके से दोनों नाम क्या हो गए, कोरिलेट हो गए। गिरीश चंद्र घोष और हरीश चंद्र मुखर्जी ने इसको क्या करा था, शुरू किया था। और ये भी देखिए कलकत्ता में, देखिए कल भी मैंने आपको देखिए अधिक से अधिक जो समाचार पत्र थे वो बताए थे, वो सभी कलकत्ता से थे। आज यहाँ पर फिर से देखिए कलकत्ता से एक और newspaper आ गया, ठीक है, कलकत्ता में इसकी शुरुआत हुई थी। और देखिए कौन सी भाषा है, अंग्रेजी भाषा में इसकी क्या करी गई है, शुरुआत की गई है। तो याद रखिए हिंदू पैट्रियट। तो देखिए पैट्रियट का मतलब क्या होता है, देशभक्त, ठीक है, जो देश के लिए लड़े, और पैट्रियट इंग्लिश शब्द है तो इसको भी कैसे शुरू करा गया है, इंग्लिश में शुरू किया गया है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर तेरहवें नंबर का आ, सोम प्रकाश। सोम प्रकाश, देखिए ऊपर क्या था, सत्य प्रकाश था, नीचे है सोम प्रकाश। सोम यहाँ पर देखिए इसको शुरुआत की है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक है। अच्छा, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, तो देखिए सोम का मतलब होता है चंद्रमा, सोम का मतलब क्या होता है, चंद्रमा होता है, और ईश्वर चंद्र में भी क्या आ रहा है, चंद्रमा आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से सोम प्रकाश के जो मतलब संस्थापक थे, इनका नाम भी सेम है, ठीक है, ईश्वर चंद्र, ठीक है। अठारह सौ उनसठ में इसकी शुरुआत की गई है और कलकत्ता में शुरुआत की गई है। बंगाली भाषा का क्या है, समाचार पत्र है बंगाली भाषा का, ठीक है। अच्छा, चौदहवें नंबर पे देखिए हमारा लिखा है इंडियन मिरर, ठीक है, कौन सा है? इंडियन मिरर। 1861 में इसकी शुरुआत की गई है। कब की गई है? 1861 में देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा और मनमोहन घोष। तो देखिए ये भी बंगाली हैं, देवेंद्र नाथ टैगोर और मनमोहन घोष दोनों बंगाली हैं। तो देखिए कलकत्ता में इसकी शुरुआत की गई है अंग्रेजी भाषा में। तो यहाँ पर ये भी आपका क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया। अब देखिए याद कैसे करना, देखिए इंडियन मिरर, ठीक है, मिरर का मतलब क्या होता है? शीशा, ठीक है। और यहाँ देखिए हमारा जो मन है वो कहाँ होता है, ठीक है, मोहना, मोहना मतलब हम अपने चेहरे को कहाँ पर देखते हैं? शीशे में। तो इस तरीके से मन मोहन, ठीक है, इस तरीके से याद कर लीजिएगा इसको। नेक्स्ट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक है। टाइम्स ऑफ इंडिया का प्रकाशन शुरू किया था अंग्रेजी प्रेस के द्वारा। किसने शुरू किया था? अंग्रेजी प्रेस, टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक है, जो अभी भी चलता है। 1861 में इसकी शुरुआत हुई है और बम्बई में, ठीक है, बम्बई, ठीक है, बम्बई पहले क्या था? गुजरात और महाराष्ट्र का संयुक्त रूप क्या था? बम्बई था। इसको विभाजित करके बाद में क्या कर दिया गया? गुजरात और महाराष्ट्र, ठीक है, दो राज्य बनाए गए। अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र है, इसको याद करने की कोई बात ही नहीं है। फिर इसका सोलहवें नंबर पे है इंदु प्रकाश, ठीक है, कौन सा है? इंदु प्रकाश। इंदु प्रकाश अट्ठारह में शुरू किया गया था जस्टिस राणा डे ने, जस्टिस राणा डे ने शुरू किया था। देखिए ये भी मुंबई में है और मराठी भाषा का ये समाचार पत्र था इंदु प्रकाश, ठीक है। अगला है सत्रहवें नंबर पे नेटिव ओपिनियन, क्या नाम है इसका? नेटिव ओपिनियन। अट्ठारह में इसकी शुरुआत की गई है, अट्ठारह में, बी एन मांडलिक, ठीक है, क्या नाम है? बी एन मांडलिक, ठीक है। और बम्बई में इसकी शुरुआत की गई अंग्रेजी भाषा में। तो देखिए नेटिव, ठीक है, और क्या होता है? ओपिनियन। तो देखिए नेटिव, नेटिव वो लोग होते हैं जो एक मतलब ग्रुप में रहते हैं, नेटिव मतलब देश के लोग, ठीक है। तो देश के लोग क्या करते हैं? मंडली बनाकर रहते हैं, मंडली मतलब ग्रुप, ठीक है, इस तरीके से याद कर लीजिएगा। अट्ठारहवें नंबर पे है पायनियर। पायनियर को स्टार्ट किया था अंग्रेजी प्रेस ने। तो देखिए दो newspaper हो गए, ठीक है, यहाँ पर अंग्रेजी प्रेस के, एक टाइम्स ऑफ इंडिया अट्ठारह में और अट्ठारह में आपका आपका आ गया पायनियर। तो ये दो newspaper थे जो अंग्रेजी प्रेस के द्वारा शुरू किए गए थे। इसको इलाहाबाद से शुरू किया गया था और ये भी अंग्रेजी भाषा का था। तो देखिए अंग्रेजी भाषा के एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच newspaper मैंने आपको बता दिए इस वीडियो में जो अंग्रेजी भाषा से थे। कल मैंने आपको कलकत्ता वाले ज़्यादा से ज़्यादा बताए थे। उन्नीसवें नंबर पे देखिए लिखा हुआ है कि ज्ञान प्रदायिनी, ज्ञान प्रदायिनी अट्ठारह में नवीन चंद्र राय, ठीक है, नवीन चंद्र राय, ठीक है। अच्छा, जब कोई राय देता है तो आपको क्या मिलता है? ज्ञान मिलता है, ठीक है। उनकी राय से हमें क्या मिलता है? ज्ञान मिलता है। इस तरीके से आप इसको कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। इसकी शुरुआत हुई थी लाहौर में, लाहौर पाकिस्तान में पड़ रहा है वर्तमान में, और हिंदी और बंगाली दोनों भाषाओं में इसका प्रकाशन हुआ।
क्वेश्चन नंबर बीसवां है देखिए हमारा कवि वचन, कवि वचन सुधा, और बहुत ही महत्वपूर्ण है ये कवि वचन सुधा, क्योंकि देखिए इसकी जो शुरुआत की गई थी ये की थी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, और भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी के बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं, जाने माने मतलब लेखक हैं। और कौन से युग के थे ये? छायावादी युग के। इससे भी क्वेश्चन आता है कि कौन से युग के, तो छायावादी युग, ऐसे याद रख लीजिएगा, ठीक है, छायावादी युग के प्रसिद्ध कवि या लेखक, ठीक है, कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। और वाराणसी में इसकी शुरुआत हुई, हिंदी भाषा का था, तो देखिए हिंदी क्या है, तो हिंदी भाषा में इनने क्या करा है, इसका प्रकाशन शुरू करा है। अट्ठारह सौ सड़सठ में इसका प्रकाशन भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा शुरू किया गया। तो देखिए आज मैंने दस आपको कंप्लीट करा दिए, अब मैं आपको कल जो आगे के दस हैं वो कल नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कराऊंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए, upsc pariksha online, ठीक है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, ठीक है, मिलते हैं आपसे कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।